कंदा वाला जे सब्जी फसिल है उकर खेती रोरे कैसे करब। इकर में है आरू, पेचकी और ओल। इकर में हमरे मन देखब आरू और पेचकी कर एके संगे और ओल कर अलग से। तो आरू और पेचकी कर जे माटी रही वो कैसन रही। आरू और पेचकी लगिन माटी रहे चाहिए जहाँ से बढ़िया पानी निसक सके उसन बलुई दोमट माटी और कंपोस्ट और जैविक माइन कर प्रयोग करके सब नियर से माटी के खेती लायक करके तभे उकर में खेती करूँ। अब इकर उन्नत प्रभेद, उन्नत प्रभेद में है मुक्ता केसी और बिरसा अरवी एक। लगाए कर विधि, लगाए कर विधि है गरम कला में, सम भूमि में और बरसात में आयर बनाए के इके बुने चाहिए। बुने के बादे सुखल पतई मन से ढाइप देख चाहिए जेके मल्चिंग कहन। इकर बारे में रोरे मन के पहले बताल जाए है। अब 20 ग्राम कर स्वस्थ बीजा कांदा लगाए के लिए प्रयोग करें। लगाए से पहले बीजा कांदा के शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत कार्बेंडाजिम और शून्य दशमलव एक प्रतिशत मिथाइल डेमोटिन से दवाई केर लेवें। बिहन लगाए कर बेरा बढ़िया बेरा है। यदि पटाल भुई है तो उकर में मार्च से मई में और यदि बेगर पटाल भुई है तो जून से जुलाई में। लगाए कर दूरी ई मन के लगाए कर बेस दूरी रहेल 60 सेंटीमीटर से 40 सेंटीमीटर। माइंद और उर्वरक कर मात्रा, माइंद और उर्वरक कर मात्रा कंपोस्ट के 15 से 20 टन प्रति हेक्टर, नेत्रजन के 80 किलोग्राम प्रति हेक्टर, स्फुर के 60 किलोग्राम प्रति हेक्टर और पोटास के 80 किलोग्राम प्रति हेक्टर में देख चाहिए। स्फुर कर पूरा पूरी भाग और नेत्रजन और पोटास कर आधे आध मात्रा के लगाए बेरा और बाचल के दो धाव 30 से 35 दिन और 60 से 75 दिन कर बादे दे देवे। अब इतना करल बादे इके पटायक है तो पटायक लागिन जखन मानसून आए लागे उकर से पहले 7 से 10 दिन कर अंतराल में इके पटायक चाहिए। भाई देखू तो इतना तो कर ले ली रोरे, अब इकर से रोरे के उपज कितना भेटाई सीखो जाने के है। तो जानू कि इतना करल बादे रोरे के इकर से उपज भेटाई 14 से 18 टन प्रति हेक्टर। तो चलो इ तो होलक आरू कर और पेचकी कर लगाकर विधि, लगाकर तरीका कि कैसे रोरे मन के लगाब और इकर से रोरे के फायदा मिली।